तो दोस्तो पैथोगोल क्लाउड के अंदर जब हम रेडियो लॉजिक के कोई मॉडूल लेते हैं तो हमारे पास में और भी एक नई फैसिलिटी आ गई है जिसमें हम बोलेंगे पैक्स, तो जिससे आपके जो डाइकॉम इमेजेस है, वो मशीन से जो इमेज आती है, जिसे एक तो वो डाइकॉम फार्मेट में होती है, और जैसे अगर सब्सक्राइब आपने उसको सेव किया, जेपीजी फार्मेट बना दिया, तो इमेज जम हम एक्स्पांड करेंगे, तो वो इमेज हो जाएगी, इतनी प्रॉपर्ली रीडेबल नहीं रहेंगी, तो अगर हम पैक्स वो अच्छे से वो इमेज को देख सकते है, उसको एनलीसिस कर सकते है, क्योंकि जो भी एनलीसिस है, इन्वेस्टिकेशन में, रेडियोलाजी इन्वेस्टिकेशन का जो एनलीसिस है, वो सबसे इंपॉर्टन है उसकी इमेज कॉलिटी के ऊपर, जिससे आप क्लारिफाय कर स सकते हैं कि वाट इग्जाट्ली इसमें बेनेफिट है कि जो रेडियो लोजिस्ट है उनको दो अलग-अलग सौफ्ट्वेर को इस्तेमाल करने की ज़रत नहीं वह रेडियो लजी की मैज देख सकते हैं साथ में इसका रिपोग्लिक सकते हैं तो फुली इंटिग्रेटेड को देख रहा है तो हम चलते हैं सौफड़ के अंदर और जो मशीन हमारे कनेक्ट हो जाएंगे रेडियो लोजी की मशीन उसमें से आटमाइडिकली इमेज आती जाएंगी और इजिस्टर कर देंगे क्योंकि हमद्रीक याभी ओल्रेडी रेडियो पेशंट को देखते हैं त टेस्ट बगरे लोगे और जैसी इमेज जाएंगे मशिन से तो आपको यहां पर डारेक्ली टेस्ट रिजल्ट वेंडो के अंदर आपको इमेज दिखेंगे जो आम डेमो आज देखेंगे हम पेशन्ट को ले लेता है यहां पर अंदर जाते है पेशन्ट में सिलेक करेंगे और देखिए यहां पर डिस्प्लो टेस्ट मेमो करके फिल्ड है एक्सरचेस्ट एपी तो आभी मुझे इसका रिपोर्ट लिखना है तो इसके लिए यह ब्लैंक रहेगा जब आप इसको उपन करोगे पेशन्ट को यहा आप पहले सबसे पहले आपको इमेज देखने है ति मैस आपको यहां पर दिख जैंगी पैक्स प्रिव्यू नाम का बटन दिया है वहां पर आपको इमेज दिखेंगे तब देख सकते हैं अब देख सकते हैं और यहां से वो इस तरह से आपको जो भी आइंगल मेजर करना कर सकते हैं इस तरह सब मेजर कर सकते हैं आपको खुछ लिखना है ता लिख भी सकते हैं यहां पर टूल है बहुत सारे टूल जो दिये है कर सकते हैं यहां पर दिये गया है यह अगर आपको इसको लिखना है तो आप इसको लिख सकते हैं इस तरह सब कर सकते हो और बस इसके बाद में आप इसको सेव कर सकते हो हो जाएंगे इमेज और अभी हम यह इमेज देख रहे हैं इसके साथ में रिपोर्ट लिखना है तो रिपोर्ट मरें यहां पर पी यह यह विंडो मेरे पास में यहां पर मैं इसका रिपोर्ण सकता हूं ठीक है इस तरह से पूरा इस तरह से पूरा विद रेडिया लॉजी विद पैक्स इमेजेस के साथ में आपको यह मॉडुल मिल सकते है देखिए मैंने अभी इस पर रिपोट लिखना है और मुझे डाउनलोड करना फॉर्माट यह डाउनलोड कर लिया मैंने फॉर् आप एक रिजन दे दीजिए कि फर्स्ट ताम जब आप करोगे तो आपको यहां रिजन देने की जरुरत नहीं नेक्स ताम जब आप इस रिपोट को एडिट करोगे तो आपको रिजन देना पड़ेगा उसके बाद आप इसको सेव अन्ड क्लोज कर कर सकते हैं तो इसकी इमेज साथ में आजाएगे इस तरह से पूरा पैक्स का सौप्ट्वेर है सेम इमेज डॉक्टर भी देख सकते हैं उनको कुछ एनलीस करना है तो वह एनलीसिस करके इमेज को देख सकते हैं तो दोस्तों, अगर आपको एक फैसिलिटी चाहिए, आप हमसे संपर करें, हमारे पास में जो इमेजेस हैं, यह हमारे सर्वर पर रहती है, वन मन तक इमेजेस वहाँ पर रहेंगी, एक्सरे, अल्टरा साउंड, MRI, CT, डिफरेंट डिफरेंट टाइपस की इमेजेस आती हैं, इनके जो रेट्स हैं, पर स्टडी के इसाब से, यानि कि पर पेशेंट के इसाब से आपको लगेंगे, उसके लिए आप हमसे संपर करें, और यह फुली इंटेग्रेटेड़ सॉफ्ट्वेर का, यह लिए आप यूज़ कर सकते हो, और आपको इससे काफे बेनेफिट हो सक यह जड़ु को गज़ का, यह बिएक हैं उह०्ट्ते हैं, जटिए्यकों……